Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डबल किया जाता है, यह आप देख सकते हो, खबर Reliance, हनुमान, मुकेश, अमबानी, बैक, चैट, GPT, to be launched in March, तो इसको हम डीटेल से समझेंगे, कि exactly है क्या, और especially यहाँ पर बहुत से लोग confused हो जाते हैं, क्योंकि अलग अलग जो scientific term है, जैसे कि Generative AI, यह क्या होता है, इसके अलावा Large Language Model, यह सारी चीजे मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपके जो भी doubts हैं, वो आपको मैं शरल सब्दों में बता सकूँ, चलिए सुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखेगा दोस्तों, हमारा जो sale है, वो start हो चुका है, मतलब अगर आप study IQ पर 29th of February तक अगर कोई भी batch लेना चाहते हैं, तो सबसे कम दाम पर ले सकते हैं, जैसे हमारा GS Foundation का जो batch है, UPSC का, इसमें पूरी त्यारी कराए जाती है, प्रिलेंस, मेंस, इंटर्व्यू, सब कुछ आपको मिलेगा, बस आपको हमारे website, app पर जाना है, या फिर comment section में link है, और use करना है code, अंकित live ताकि आपको maximum discount मिल जाए, और इसके लावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टा पेश पर जा सकते हैं, वहाँ पर stories में, जितने भी MCQs हैं, उसको आप attempt कर पाएंगे, तो चलिए सुरुआत करते हैं, और सबसे पहले ये देखते हैं, कि exactly हुआ क्या है, तो कि भारत की one of the most premier institution है, और साथी साथ seven other IITs हैं देश के, तो IIT, Bombay और IITs, बाकी की जो IITs हैं, वो मिलकर भारत GPT को lead कर रहे हैं, और भारत GPT को back कौन कर रहे हैं, तो को जो सरकार की department है, Department of Science and Technology, वो तो back करी रही है, लेकिन साथी साथ, जो Reliance Industries है, जिसके मालिक है, मुक है भारत GPT, इन्हों ने Announce किया है, कि वो पहला chat GPT like service, अगले महिने launch करने वाले हैं, जैसे chat GPT में usually क्या होता है, आप कोई questions वगरा put करते हो, जो भी आपको answer चाहिए, कोई information चाहिए, आप वो put करते हैं, लिखते हैं उसमें, और उसी प्रकार से आपको answer मिल जाता है, लेक किया जाएगा, और इसका नाम क्या होगा, ये होगा हनुमान, इसका जो नाम रखा गया है न, वो है आपका हनुमान, और ये basically Indian language model पर based होगा, और ये जो हनुमान बनाया गया है, वो भारत GPT ने SML, that is Sita Maha Lakshmi Healthcare के साथ मिल कर बनाया है, अब ये ध्यान में रखीगा, Sita Maha Lak Lakshmi Healthcare के साथ मिल कर बनाया है, वो मैं आपको आगे बताऊँगा, कि इसका रोल क्या है, क्योंकि क्या है न, कि ये जो इन्होंने बनाया है, उसमें वो अलग-अलग field में इस्तमाल किया जा सकता है, जैसे हेल्थ केर हो गया, Automobile Industry हो गया, बहुत सारे field में इसका इसका इस्तमा होगा, हर कोई आजकल Artificial Intelligence के बारे में बातचीत करने लग गया है, आप कहीं पर भी देख लो, पान नुकड की दुकान से भी लेकर, अलग-अलग जगा पर आप देखोगे, तो लोग आजकल AI करके कुछ बोनने लगें, भली, जरूरी नहीं है कि सब को समझ में आता हो, ले असलब एक ऐसा मशीन था, जब हम उसके अंदर कोई instruction देते थे, उस हिसाब से हमें वो जवाब मिलता था, वो हमें output मिलता था, लेकिन आज के date में computers काफी different हो गया, आपने देखा ही होगा पिछले 20-30 सालों में जिस तरह से change आया है, जो computer उसमें बहुत सारी ability आ गई है, उ तो Alexa क्या, जब आप पूछते हो ना, Hello Alexa, How are you? तो वो आपसे conversation करता है, आपको reply करता है, तो आज कल जो machines हैं, वो काफी intelligent होती जा रही हैं, और सिर्फ यहीं नहीं, आज के date में अगर आप computers देखोगे, तो वो कई सारे creative और intellectual task करने लग गया है, मतलब कि जो चीजें सिर्फ humans तक ही limited थी, जो हम सोचते थे कि वो तो चीजें सिर्फ humans ही कर सकते हैं, और कोई नहीं कर सकता, वो भी आज के date में कहीं न कहीं computers करने लग गया है, तो यह जो चीज आना, यह जो ability है, इसी को हम कहते है, जनरेटिव AI, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, मतलब एक ऐसा artificial intelligence, इसके अंदर जो ability है, जो चमता है जिसके अंदर, जनरेटिव AI model के अंदर, मतलब कि मैंने आपको वोला ना कि, आज के rate में इनके अंदर चमता आ गई है, चीजों को सीखने की, आपसे conversation करने की, तो वो जो ability है, वो कहां से आई है, वो कहीं न कहीं जोडा जाता है इसको LLM के साथ, that is large language model, ठीक है, अब मैं आपको आगे बताऊंगा यहाँ पर detail से large language model क्या होता है, लेकिन इसके पहले एक और चीज़ आपको बता दूँ, कि not all generative AI tools are built on LLM, ध्यान रखेगा, कि जितने भी generative AI tools होते हैं, मैंने आपको अभी बताया, generative AI क्या होता है, वो सभी LLM क के उपर based नहीं होते हैं, वो अलग-अलग चीज़ों के उपर based हो सकते हैं, लेकिन जितने भी LLM हैं, जितने भी large language models हैं, they are actually a form of generative AI, ठीक है, तो यह ध्यान रखना है, कि all generative AI are not LLM, but all LLM are generative AI, तो यहाँ पर अगर मैं चीज़ों को और deeply समझना है, तो LLM को समझना देखो, इसका full form है, large language model, basically एक deep learning technique का इस्तमाल करता है, ताकि जितने large amount of data हैं, जो text है, उसको यहाँ पर सही तरीके से इस्तमाल कर सकें, जैसे क्या है, आज की date में आप सबको पता है, data भरपूर है, मतलब हर जगा, मतलब आज आज आप इस वीडियो को देख रहे हो, mobile में या, laptop में, तो इसे भी तो data ही generate हो रहा है, ultimately, तो देखो, data तो बहुत जादा हो गया, आज की date में, लेकिन क्या data सरिफ important है, नहीं, उस data का सही इस्तमाल कैसी किया जा सकेंगा, वो important है, तो यहाँ पर जो large language model होता है, वो deep learning technique का इस्तमाल करता है, ताकि जो इतने amount of text है, data है, उसको process कर सके, so they work by processing vast amount of text, understanding the structure, and meaning, and learning from it, तो जितने data है, जैसे आज के date में, आप कुछ भी search करो, कुछी भी चीज के बारे में जाना हो, आपको तुरंद Wikipedia का page खुल जाएगा, तो Wikipedia में, आज के date में, आप देखो, तो huge amount of data collect हो गया है, लेकिन उस data का सही इस्तमाल कैसे किय जाए, वो large learning, जो models है, वो कर रहे है, मतलब वो data को अपने अंदर feed करते हैं, वो उस data से कुछ नई चीजे निकालने की कोशिश करते हैं, मतलब कि, अगर आप कोई question पूछो, तो उतने सारे data में, आपको exact क्या answer मिले, वो यहाँ पर आपको provide करने की कोशिश की जाती है, तो language model है, जिसमें मैंने दो word को feed कर दिया, अगर मैंने कहा उसको son and, या फिर ऐसे ले लो father and daughter, ठीक है, ये मैंने क्या किया, ये बस दो शब्द को डाल दिया, language model के अंदर, लेकिन जो ये क्या करेगा ना, ये basically उनके relationship को भी समझ जाएगा, मतलब जो relation, अब मान लो father और daughter के बी चीजों को समझना, वो काम करता है, large language model, मतलब आज तक वो चीज़े कौन समझ सकता था, सिर्फ human समझ सकते थे, हम समझ सकते थे, कि या फादर और daughter का क्या relations होते है, husband और wife का क्या relation होता है, या फिर कोई भी चीज़ आप ले लो दुनिया के अंदर, तो वो सारी चीज़ें अचकल machines जो है, वो सीखने लगी है, और उसी को हम LLM कहते हैं, और ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, जितना जादा हम data training करेंगे, मतलब जितना जादा amount of data जो है, उसके अंदर feed किया जाएगा, उतना अच्छे से वो अपने आपको understand कर सकेगा, उतना अच्छे तरहीके से वो smart answer आपको दे सकेगा, और आज के date में large data sets की हम बात करते हैं, तो जो मैं आपको बता रहा था, Wikipedia हो गया, open web text हो गया, हर जगा आपको data मिल जाएंगे, तो वो वहीं से data को collect करता है, और आपको exact answer मिलना चाहिए, वो आपको answer देने की कोशिश करता है, तो वही है आपका text जो है, जो जो चीज़ें generate किये जाते थे humans के द्वारा, वो चीज़ें आज के date में ये LLM जो है, वो create कर सकता है, I hope this thing is enough कि आपको LLM और जो आपको generative AI है, वो अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब हम आते हैं कि हनुमान क्या है, देखो अब वो आप चीज समझ गया तो ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ जागा, हनुमान is a series of large language model, ठीक है, अब समझ में आया हनुमान भी एक तरह का large language model का ही series है, जो की 11 Indian languages में, चाहें वो हिंदी है, तमिल है, मराटी है, और इनका plan है कि इसको further expand करके 20 से जादा language में लाया जाए, मतलब कि क्या है ना, क जैसे जादा तर जगा अगर आप देखोगे AI वगरा, वो English वगरा में ही काम करते हैं, आप English में question पूछते हो, English में आपको answer मिलता है, लेकिन हनुमान एक ऐसा AI chatbot बनाए गया है, जिससे अगर आप कोई question feed वगरा करोगे, अलग language में, भारत में मालो, मराठी हो गया, सारे जो लोग हैं, अलग-अलग language में questions वगरा पूछ रहते, और उस हिसाब से उनको, उसी language में उनको answer मिल रहा था, तो हनुमान has been designed to work in various fields, अब इसका use क्या है, देखो, इसको अलग-अलग चीजों में इस्तमाल कर सकते हैं, आज की date में अगर आप देखोगे, तो हमारे ग इस language के माध्यम से इस्तमाल कर पाएंगे, education हो गया, ठीक है, and ध्यान रखीगा, it is not just a chatbot, यहाँ पर हम सिर्फ यह देखें कि भई, इसके अंदर question feed कर रहे हमें answer मिल जा रहा है, text के form में, सिर्फ वही नहीं है, यहाँ पर in fact, अगर आप कुछ बोलते हो ना, अगर आप, मा उसको भी वो process करके आपको कुछ different चीजें ला सकता है, I hope आसो मज़ प्यार होगे, सिर्फ यह chatbot नहीं है, यह काफी बड़ा multi-model AI tool है एक तरह से, and one of the first customized यहाँ पर, जैसे आपको याद होगा, मैंने आपको starting में बताया था, regarding sml, that is, भारत GPT ने सीता महालक्षमी healthcare के साथ मिलकर यह जो हनुमान है, इसको develop किया है, तो again यहाँ पर हम medical data के अंदर, medical data का इस्तमाल करके, जो अलग-अलग चीजे है medical field में, वो हम निकालने की कोशिश करेंगे, और इसके अंदर जो data वगरा feed की एक हैं, जो size है, वो 1.5 billion से लेकर 40 billion parameters इसके अंदर देखने को मिलते हैं लेकिन देखें, यहाँ पर जो SML की जो founder है, विश्नु वर्धन, उन्होंने ये भी काया कि देखें, इसमें कुछ challenges भी हैं, कई बार क्या हो सकता है, कि यहाँ पर जो data sets वगरा है, वो synthetic होंगे, पहले के data होंगे, तो अगर हम आज की date में, real world के event में अगर हम देखें, तो ह हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें change हो गई हो, तो हो सकता है कि शाद हम उसे कुछ questions पूछें, तो हमें कुछ inaccurate answers भी मिल सकते हैं, तो उन सब का हमें ध्यान रखना पड़ेगा, लेकिन हाँ, still, जितना जादा ये work करेंगे, जितना जादा हम इसमें data feed करेंगे, उस हिसाब से ये और जादा बहतर हो जाएंगे, ठीक है, और इसके अलावा भी आप मेंसे अगर कोई लोग सोच रहे हैं कि क्या अलग इसी प्रकार का कोई Indian language models है, बिलकुल, मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर काफी जादा कोशिश की जा रही है, इसकी तरफ बहुत से companies प्रयास करें जैसे Ola का Crew Trim हो गया, सरवम AI का Open Hathi हो गया, IIT मदरास के दोरा डवलप किया जा रहा है, एरावत, ठीक है, model, इस तरह के कई सारी चीज़ें डवलप हो रही हैं, और अगेन आपको समझना है कि आज के डेट में AI बहुत important role play करने वाला है, तो हर एक देश को, especially भारत अगर ह इसके अंदर शामिल हो, ये कोशिश करने चाहिए, ये सरकार को भी support करना चाहिए, I hope आपको समझ में आ गया होगा, और अगले महने ये launch होगा, let's see, कैसा होता है ये, और जाने से पहले एक interesting question, क्या बता सकते हो, Asia का largest 4 meter international liquid mirror telescope, ये कौन से राज में आपको देखने को मिलेग इन 4 option में से, इसका right answer आप सबको पता है, मेरे Instagram पर तो मिलेगा ही, वहाँ पर अगर आप नहीं हो, कोई बात नहीं, Telegram से ले सकते हैं, इसका सही उतर में कई सारे जो MCQs हैं, वो यहाँ पर stories में डालता रहता हूँ, अगर आपको PDF की तो Telegram पर आए, अलग ड़ा social media पर आप अब तयारी हुई, affordable